Hello friends, welcome to TEXCLAS. हमारा जो आज का लेसन है वो है loomproduction के बारे में। loomproduction कैसे निकालते हैं, लूम की एफिशिएंसी कैसे निकालते हैं और fabric costing क्या होती है, fabric costing में जीएसटी का क्या रोल है, वो सब समझेंगे। सबसे पहले हम समझते हैं कि production of metre in loom कैसे निकालते हैं। आरपीएम, आरपीएम जो होता है वो रोटेशन पर मिनट या रेवोल्यूशन पर मिनट, एक मिनट में कितने रोटेट हो रही है, कितनी स्पीड से रोटेट हो रही है, वो उसके मोटर की पुली पे और उसके मोटर पे डिपेंड करता है। इंटू हार्स, कितने घंटे का हमें निकालना है, बारह घंटे या चौबीस घंटे, into minutes, minutes sixty minutes हो गए एक घंटे में, डिवाइड बाई पीपीआई मतलब पिक्स पर इंच, जो पिक होते हैं लूम पे कितने पिक चल रहे हैं, इंटू मीटर टू इंच, क्योंकि यहाँ पर हमें जो पिक्स पर इंच है वो इंच में है और हमें उसको कन्वर्ट करना है मीटर के अंदर, तो वहां पर इंटू thirty nine point three seven से मल्टीपल करेंगे। तो ये इसका फॉर्मूला होता है, RPM into hours into minutes divide by PPI into metre to inch thirty nine point three seven. RPM मैंने आपको बता ही दिया, मशीनरी जैसे जो भी पिक ले रही है मशीन, एक मिनट में कितने पिक मशीन ले पा रही है वो उसका आरपीएम होता है। देखिए इसमें एग्जांपल दिया हुआ है, आरपीएम मान लीजिए किसी मशीन का सिक्स हंड्रेड है, पीपीआई जो है सेवेंटी फोर है, सेवेंटी फोर एक इंच में चौहत्तर, सेवेंटी फोर पिक है। प्रोडक्शन इन मीटर कैसे होगा, सिक्स हंड्रेड इंटू ट्वेल्व, हम यहाँ बारह घंटे का निकाल रहे हैं, बारह घंटे वाले एक शिफ्ट, इंटू सिक्सटी मिनट्स में जो होता है एक घंटे में साठ मिनट होते हैं, divide by seventy four PPI picks per inch into thirty nine point three seven, हमारे फिर फॉर्मूले से हमने इसको देखा। तो ये जब कैलकुलेशन करेंगे तो ये आएगा वन फोर्टी एट मीटर। अब ये हमारा कितने में आया है, बारह घंटे में, मतलब एक शिफ्ट जो बारह घंटे की शिफ्ट होती है, कहीं पे आठ घंटे की शिफ्ट होती है, तीन शिफ्ट चलती है, कहीं पे बारह बारह घंटे की दो शिफ्ट चलती है। तो ये हमारा एफिशिएंसी आई, हमने निकाला जो है हंड्रेड परसेंट पे, क्योंकि यहाँ हमने कोई भी ब्रेकडाउन नहीं पकड़ा है, पूरा आरपीएम यूज किया है, पूरे पिक यूज किए हैं हमने, कहीं भी इसमें ब्रेकडाउन नहीं है, तो ये आई जो एफिशिएंसी है हंड्रेड परसेंट की है। अब मान लीजिए जो प्रोडक्शन हमारा वो नाइन्टी परसेंट ही है, तो हम क्या करेंगे, वन फोर्टी एट का नाइन्टी परसेंट निकालेंगे तो वो आएगा वन थर्टी थ्री। अब उस हिसाब से हम उसको एफिशिएंसी भी निकाल सकते हैं, और हमारे पास अगर मीटर है तो उससे हम एफिशिएंसी निकाल सकते हैं, या फिर हमारे पास अगर एफिशिएंसी है तो उससे हम मीटर निकाल सकते हैं।
अब आप देखिए पिक्स पर वीविंग कॉस्ट क्या होती है, मतलब एक पिक की जो कॉस्ट है वीविंग कॉस्ट, उसको हम कैसे निकालते हैं। इसका जो फॉर्मूला है cost per metre into thirty nine point three seven, क्योंकि यहाँ पर कॉस्ट पर मीटर मांग रहे हैं तो हमें, और हमने यहाँ पर उसको कन्वर्ट किया thirty nine point three seven से मीटर को इंच में, divide by total pick in one metre. ठीक है, अब हमें चाहिए एक्चुअल में कॉस्ट पर मीटर, तो कॉस्ट पर मीटर को हम जब इसको फॉर्मूले में लेंगे तो वो आ गया total pick in one metre, नीचे वाला जो है फॉर्मूला ऊपर रिवर्स हो जाएगा, into per pick cost divide by thirty nine point three seven. इतनी मैथ्स तो आप लोगों को आती होगी इस तरह से निकालना। अब एग्जाम्पल करते हैं, पिक जो है एक इंच में पचास है, जॉब रेट है अपनी बीस पैसा पर पिक, तो कॉस्ट पर मीटर क्या है fifty into thirty nine point three seven into point, या सॉरी मैंने पंद्रह लिखा हुआ है जब बीस होना चाहिए यहाँ, divide by thirty nine point three seven, तो जो जो इसकी कॉस्ट आएगी वो टेन रुपीज, दस रुपये मीटर जॉब रेट आ गई। अब मैं आपको यह बताता हूँ, यहाँ पर ये अपन ने दिया है कि किसी भी फैब्रिक का कॉस्टिंग कैसे निकालते हैं। एक एग्जांपल दिया है, मान लीजिए वॉर्प में जो है दो चालीस कॉटन है, एक पैटर्न है दो चालीस कॉटन, वो लग रहा है एक सौ तेरह ग्राम और उसकी रेट है दो सौ पंद्रह रुपये के जी। सेकंड जो है वो तीन सौ बीस डेनियर, आप समझिए ये डेनियर है वो एस है, वो एनी में ये डेनियर में है, वो सेवेंटी ग्राम लग रहा है, इसकी रेट है वन थर्टी रुपीज़ के जी। अब क्या करेंगे, दो सौ पंद्रह रुपये into point one one three, क्योंकि ग्राम्स में तो पॉइंट वन वन थ्री करेंगे, डिवाइड बाई हंड्रेड करते हैं अपन, तो चौबीस रुपये उनतीस पैसे इसकी जो रेट आ गई। उस पर हमारा जीएसटी लगा पाँच परसेंट, क्योंकि कॉटन है, कॉटन पे पाँच परसेंट और मैन मेड जो भी होते हैं उस पर बारह परसेंट लगता है, तो जीएसटी को हमने अलग लिख दिया एक रुपये इक्कीस पैसे। इसी तरीके से नीचे वाले तीन सौ बीस ग्रे का सत्तर, तो पॉइंट जीरो सेवेंटी, क्योंकि सेवेंटी डिवाइड बाई हंड्रेड होगा, इंटू वन थर्टी, तो नाइन रुपये दस, नौ रुपये दस पैसे, जीएसटी बारह परसेंट है, एक रुपये नौ पैसे जीएसटी हमने अलग लिख दी। इसी तरीके से वेफ्ट का साढ़े चार सौ डिनियर है, इसमें भी बारह परसेंट के हिसाब से point zero eighty into one sixty, तीन सौ साठ black Lycra point zero seventy into एक सौ पच्चीस जो भी इसकी रेट है, और हमने इसका जीएसटी अलग लिख दिया। तो इसकी जो टोटल कॉस्ट आ गई ग्रे कॉस्ट वो आ गई, और उसके बाद हमने उस पर वेस्टेज जोड़ी छः परसेंट, ठीक है, तो टोटल जो है फिफ्टी एट रुपये चौबीस पैसे इसकी ग्रे कॉस्ट आ गई। छः परसेंट इसलिए जोड़ते हैं क्योंकि हमें उसमें यान वेस्टेज भी लूम वाले चार्ज करते हैं, उसके अलावा हम दो परसेंट इंटरेस्ट जोड़ते हैं, और उसके अलावा अन्य खर्चे यान पे जो लगते हैं लोकल कार्टेज वगैरह। और हमारी टोटल चार रुपये अट्ठासी पैसे हमने अब तक जीएसटी पे कर दी है। पचास पिक की क्वालिटी है, जॉब रेट है बीस पैसा, तो पचास इंटू पॉइंट बीस मतलब दस रुपये इसकी जॉब रेट हो गई, उस पर पाँच परसेंट जीएसटी लगेगा, पचास पैसे। मेंडिंग चार्ज है डेढ़ रुपये, अब इन दोनों को जोड़ देंगे, दस रुपये प्लस डेढ़ रुपये मतलब साढ़े ग्यारह रुपये टोटल वीविंग चार्ज हो गया। अब टोटल ग्रे कॉस्ट क्या आ गई, पहले तो आई थी यान कॉस्ट, पहले जो थी वो यान कॉस्ट थी, अब इसमें हमने ये वीविंग और जोड़ दिया तो ये ग्रे कॉस्ट आ गई। फिफ्टी एट रुपये ट्वेंटी फोर पैसा प्लस इलेवन रुपये फिफ्टी पैसा, तो सिक्सटी नाइन रुपये सेवेंटी फोर पैसा इसकी ग्रे कॉस्ट आ गई। अगर हमें ग्रे सेल करना है तो यहाँ पे हम अपना प्रॉफिट देख के उसको सेल कर सकते हैं। अब हमें अगर फिनिश सेल करना है तो ऊपर अपन ने sixty nine point seventy four लिख दिया, जीएसटी अब तक अपन पाँच रुपये अड़तीस पैसे पे कर चुके हैं। प्रोसेस श्रिंकेज जो आएगी अगर हमें फिनिश देना है तो हमने एक एवरेज माना सात परसेंट। ये तो वैसे अगर हमारे पास प्रोसेस से अगर चालान आएगा तो उसमें जो भी श्रिंकेज होती है वो हम एक्चुअल पकड़ेंगे। तो चार रुपये अट्ठासी पैसे इस वाली वैल्यू की सात परसेंट इस पर श्रिंकेज आ गई। प्रोसेसिंग चार्ज जो है वो सत्रह रुपये एक एवरेज माना है अपन ने, सत्रह रुपये लगा, उस पर फिर जीएसटी लगेगा पाँच परसेंट, पॉइंट पिचासी पैसे हमने अलग लिख दिया। फिनिश फैब्रिक कॉस्ट हमारी कितनी है, ninety one rupees sixty two पैसा। ये सब जोड़ने के बाद ninety one rupees sixty two पैसा। आप पेपर पेन लेके बैठे। और हमने जीएसटी कितना पे कर दिया, छः रुपये तेईस पैसे अब तक। इसके बाद वैल्यू लॉस पकड़ेंगे वन परसेंट। वैल्यू लॉस जो होता है वो प्रोसेस की जो सिलाई होती है उसको हम लोग जब ग्रेडिंग करते हैं तब वहाँ पर कटती है, उसके अलावा सैंपल बनते हैं, उसके अलावा भी कई तरह के डैमेज निकलते हैं, उन सबको हम लोग एक वैल्यू लॉस में मानते हैं वन परसेंट, मतलब पॉइंट नाइन वन रुपीज़ वो इसमें अपन जोड़ेंगे। अनएडजस्टेबल जीएसटी, इसको हम एक बार अभी समझते हैं। इसके बाद पहले हम पहले सेलिंग कॉस्ट निकालते हैं। सेलिंग कॉस्ट एक बार हमने मान लीजिए एक सौ दस रुपये हमने इसकी कॉस्ट जोड़ी है। अब एक सौ दस रुपये के हिसाब से हमें जो जीएसटी रिसीव होगा वो क्या होगा, पाँच परसेंट जीएसटी मिलेगा, पाँच रुपये पचास पैसे हमें जीएसटी रिसीव होगा। इस पे कमीशन प्लस सीडी वो पाँच परसेंट, देखिए अलग अलग होता है, चार परसेंट से लेके छः परसेंट तक रहता है। ये जो है ये मैन्युफैक्चर और एजेंट के आपस का अंडरस्टैंडिंग है कि वो कितना रखते हैं इसमें। इसमें टू प्लस टू भी होता है, टू प्लस थ्री भी होता है, थ्री प्लस टू भी होता है और थ्री प्लस थ्री भी होता है। जनरली जो मानते हैं अपन दो परसेंट कमीशन और तीन परसेंट सीडी, तो टू प्लस थ्री पाँच परसेंट, तो पाँच रुपये पचास पैसे इसमें हमारे वापस माइनस हो गए। तो अब हमारी जो कॉस्ट आ गई वो रह गई है एक सौ चार रुपये पचास पैसे। इसमें से हमने जो हमारी एक्चुअल कॉस्ट जो हमारे पास हमारे लग चुकी है उसको माइनस किया तो आठ रुपये साढ़े आठ रुपये के आसपास हमारा जो प्रॉफिट है वो रहेगा इसके अंदर।
तो इस तरीके से हम किसी भी फैब्रिक की कॉस्टिंग निकालते हैं। अलग अलग तरीके से आप लोग, जैसे मैंने आपको जीएसटी बता ही दिया, इसमें कॉटन होगा अगर उसका तो हम उस पर बारह सॉरी पाँच परसेंट लेंगे। मैनमेड जो भी प्रोडक्ट होंगे उसको हम उस पर बारह परसेंट लेंगे। तो ये जीएसटी का मैंने आपको बता दिया। जीएसटी आप चाहें तो अपने हिसाब से आप एडजस्ट भी कर सकते हैं। आप अगर वो अनएडजस्टेबल में नहीं जोड़ना चाहते हैं, आपको रिफंड का मालूम है कि गवर्नमेंट की तरफ से रिफंड आएगा, तो आप उसको एक अपने कॉस्टिंग पार्ट में नहीं जोड़ेंगे। तो ये थोड़ा बहुत वेरी हो सकता है सबके हिसाब से अलग-अलग, लेकिन बहुत ज़्यादा फर्क नहीं आएगा इसके अंदर अगर हम इसकी कॉस्टिंग निकालेंगे तो। एक मैंने एक जस्ट तरीका समझाया कि तरीके को किस तरीके से हम लोग कॉस्टिंग को निकाल सकते हैं। एक बार हम वापस से समझ लेते हैं, क्योंकि इम्पोर्टेंट पार्ट है ये किसी भी फैब्रिक जो मैन्युफैक्चर हैं या जो इस काम को करना चाहते हैं। हमने सबसे पहले एक पैटर्न पकड़ा है कि दो चालीस कॉटन है और तीन सौ बीस डेनियर ग्रे है। अब देखिए ये अलग-अलग हो सकता है पैटर्न, आपके पास कुछ भी हो सकता है, पूरा मैनमेड भी हो सकता है। तो वो हमने वेट जो इसका लिया है हंड्रेड एंड थर्टीन ग्राम्स जो वेट है, और रेट जो लिए हमने दो सौ पंद्रह रुपये एक एवरेज पकड़ी है। तो पॉइंट वन वन थ्री, क्योंकि डिवाइड बाई ये है ग्राम में, ठीक है, तो पॉइंट वन वन थ्री आएगा। इसको टू वन फाइव से मल्टीपल करेंगे तो चौबीस रुपये उनतीस पैसे, ये हमारा ये मीटर में उसकी कॉस्ट आ गई दो चालीस कॉटन। जीएसटी पाँच परसेंट है, कॉटन है तो जीएसटी हमने अलग लिख दिया। तीन सौ बीस डेनियर है, ये टैक्सराइज है, सेवेंटी ग्राम्स लग रहा है, तो point zero seventy into one thirty, नौ रुपये दस पैसे, बारह परसेंट जीएसटी। इसी तरीके से वेफ्ट का निकालेंगे साढ़े चार सौ, फोर फिफ्टी डेनियर, यहाँ डेनियर मतलब आपका मैनमेड हो गया, फिलामेंट धागा, एट्टी मतलब point zero eight zero into one sixty. इसी तरीके से थ्री सिक्सटी डेनियर, यहाँ भी डेनियर है, पॉइंट जीरो सेवेंटी इंटू एक सौ पच्चीस। इन पे हमने बारह परसेंट मैन मेड पे लगता है तो बारह परसेंट जीएसटी हमने अलग लिख दी। अब क्वालिटी वेट हमारा जो आ गया तीन थ्री ट्रिपल थ्री, मतलब तीन सौ तैंतीस ग्राम है क्वालिटी वेट हमारा। और यान कॉस्ट जो आई हमारी, ये हमने इनकी सारा जोड़ लिया तो चौपन रुपये चौरानवे, नाइन्टी फोर पैसा, फिफ्टी फोर पॉइंट नाइन फोर ये हमारी यान कॉस्ट आई। इस पर मैंने वेस्टेज बताया था आपको, छः परसेंट जोड़ेंगे वेस्टेज और इंटरेस्ट मिला के छः परसेंट, दो परसेंट इंटरेस्ट, दो परसेंट वेस्टेज, और हो सकता है तीन परसेंट भी लग जाए, क्योंकि अगर आप एयर जेट पे या रैपियर पे करा रहे हैं तो थ्री या थ्री पॉइंट फाइव अलग अलग मशीनरीज के हिसाब से अलग अलग लेते हैं। तो ये हम जोड़ेंगे तो फिफ्टी एट रुपये चौबीस पैसे हमारी यान कॉस्ट आ गई। अब जो सेकंड पार्ट है वो है हमारा वीविंग। वीविंग में हमने पिक एवरेज पकड़ रखे हैं, उसमें पचास पिक है और जॉब रेट हमारी बीस पैसा पर पिक है। तो हमने अभी समझा था बीस पैसा पर पिक मतलब पचास इंटू पॉइंट बीस, दस रुपये इसकी वीविंग कॉस्ट आ गई, मतलब पाँच परसेंट इसमें हमने इस पर फिर जीएसटी लगेगा, ये हमने आगे लिख दिया। फिर है मेंडिंग चार्ज, डेढ़ रुपये मेंडिंग चार्ज हुआ इसका, ठीक है। अब ये टोटल कॉस्ट वीविंग की कितनी आई, दस रुपये प्लस डेढ़ रुपये, ग्यारह रुपये पचास पैसे, ये हमारी उस जो यान कॉस्ट है उसमें जुड़ गई। तो अब हमारे पास जो आ गई ये ग्रे कॉस्ट आ गई।
Sixty nine rupees seventy four पैसे, ये हमारी ग्रे कॉस्ट है। तो किसी भी फैब्रिक का आप लोग इसी तरीका यही है निकालने का, थोड़ा बहुत फ़र्क हो सकता है, आपको वेस्टेज सामने वाला क्या चार्ज कर रहा है उस पर डिपेंड करेगा कॉस्टिंग का। जीएसटी आप क्या पे कर रहे हैं, मेंडिंग्स भी अलग अलग हो सकती है मशीनरीज पे। प्रोसेसिंग श्रिंकेज सात परसेंट हम मान रहे हैं। देखिए ये श्रिंकेज भी अलग अलग होती है हर फैब्रिक के हिसाब से। और ये सब जो बता रहा हूँ मैं फिगर, ये सब एक हमने माना हुआ है कि ऐसा कोई फिक्स नहीं है कि इसमें इतनी परसेंट ही आएगी, तीन परसेंट भी आ सकती है, चार भी आ सकती है, हो सकता है ग्यारह बारह परसेंट भी श्रिंकेज आ जाए। वो फैब्रिक के ऊपर डिपेंड करता है किस तरह का फैब्रिक है, वीव क्या है उसकी। वीव हमारा डिजाइनिंग वाला पार्ट में होगा कि वीव क्या होती है। प्रोसेसिंग चार्ज सेवनटीन रुपीज़, ये भी हमने माना है कि सत्रह रुपये उसने चार्ज किया हमसे, इस पर हमने पाँच परसेंट जीएसटी लगा दिया। अब हमारी फिनिश फैब्रिक कॉस्ट आ गई नाइन्टी वन रुपीज़ सिक्सटी टू पैसे, मतलब सिक्सटी नाइन पॉइंट सेवेंटी फोर में हमने फोर रुपये एटी एट पैसा जोड़ा श्रिंकेज और प्रोसेसिंग चार्ज जोड़ा नाइन्टी वन पॉइंट सिक्स टू। अब हमने टोटल जीएसटी पे कर दिया है सिक्स रुपये ट्वेंटी थ्री पैसा। इस पर हम वैल्यू लॉस निकालेंगे, वैल्यू लॉस मतलब पॉइंट नाइन वन रुपीज़, ये हमने कॉस्टिंग में जोड़ दिया। अब इसकी सेलिंग कॉस्ट हमने मानी एक सौ दस रुपये, ठीक है। एक सौ दस रुपये का हमें अगर जीएसटी कितना मिलेगा, पाँच परसेंट, पाँच रुपये पचास पैसे हमें जीएसटी मिलेगा। तो ये हमने माइनस कर दिया, तो हमारी जो कॉस्ट आएगी वो एक सौ चार रुपये, मतलब हमारी जो हमारे पास जो पैसा आएगा वो एक सौ चार रुपये पचास पैसे आएगा। और हमारे जेब से कितना गया है, नाइन्टी थ्री रुपीज़ छब्बीस पैसे। तो इसकी जो प्रॉफिट आ रहा है, सॉरी वो प्रॉफिट मैं आपको कम बता रहा था, इसका प्रॉफिट जो है वो ग्यारह रुपये चौबीस पैसे है, हम माइनस करेंगे उसको तो ग्यारह रुपये चौबीस पैसे। तो ये कमीशन सीडी भी अलग अलग हो सकता है, बहुत सी चीज़ें इसमें चेंज हो सकती हैं। अब हम समझेंगे कि लूम एफिशिएंसी क्या होती है, कैसे निकालते हैं या क्या रोल प्ले करती है लूम एफिशिएंसी किसी भी चीज़ में। देखिए एफिशिएंसी जो है हमारे प्रोडक्शन पे डिपेंड करती है। प्रोडक्शन जितनी अच्छी एफिशिएंसी होगी उतना ही बेटर प्रोडक्शन आएगा हमारा, उतना ही जो है उसकी जॉब कॉस्ट हमारी जो है वो कम पड़ेगी हमें। और वार्प के ब्रेकेज ये डिपेंड करता है कि कई तरह के ब्रेकेज स्टेज स्टेज होते हैं, जैसे वार्पिंग हो गया, ड्राइंग हो गया, वहाँ अगर प्रॉपर तरीके से काम होगा तो वो ज़रूर हमारी लूम एफिशिएंसी पे उसका इफेक्ट आएगा। टाइमली काम होना चाहिए, वार्पिंग टाइम से टाइम हो, ड्राइंग उसकी टाइम से हो, जो उसकी ड्रॉपिंग्स होती हैं ये सब जो है उनका एक स्टैंड होता है, वो प्री बीमिंग कहते हैं उसको। बीम लोड होने से पहले ही वहाँ पर हम लोग पहले ही उसको रेडी कर देते हैं बीम को। तो ये सब डिपेंड करता है कि हम कितना जल्दी, और उसकी जो गेटिंग होती है, बीम गेटिंग, मतलब बीम खाली हुआ, एक पहला जो लूम खाली हुआ, उसके बाद जो नया बीम जो लगता है उसके ऊपर नई डिजाइन लगती है, उसमें कितना जल्दी हम उसको तैयार करते हैं चलाने के लिए। तो ये सब हमारे लूम एफिशिएंसी पे इफेक्ट करता है।
फिर एक कॉस्ट फैक्टर है इसके अंदर रॉ मटेरियल। रॉ मटेरियल हम जो यूज़ कर रहे हैं वो भी बहुत बड़ा प्लस पॉइंट होता है, वो किस तरह का हम यूज़ कर रहे हैं। देखिए अगर रॉ मटेरियल बेटर अच्छी क्वालिटी का नहीं होगा तो वो कहीं ना कहीं ब्रेकेज देगा, वार्पिंग स्टेज पे ब्रेकेज देगा और हमारी बार बार एफिशिएंसी डाउन होगी, ठीक है। और चाहे वो वेफ्ट साइड से ले लें, क्योंकि आपको बताऊं कि वेफ्ट साइड में सल्जर और रेपियर की बात नहीं करें, हम एयर जेट ही करें तो वहाँ पर हमें वेफ्ट साइड जो है वो बेटर चाहिए होता है, क्योंकि वहाँ पर वेफ्ट का इंसर्शन जो है वो एयर जेट से है, मतलब एयर प्रेशर से है, तो वहाँ पर हमें धागा जो है वो बेटर चाहिए होता है, सीएसपी अच्छी चाहिए होती है। तो अगर वहाँ पर हमने सीएसपी बेटर नहीं ली तो वहाँ पर वेफ्ट ब्रेकेज बढ़ेगा। वार्प में हमने अगर धागा की जो सीएसपी है कॉटन स्ट्रेंथ प्रोडक्ट वो अगर प्रॉपर नहीं लिया तो हमारा जो है वो ब्रेकेज बार बार बढ़ेगा। तो धागे की स्ट्रेंथ, मतलब सीएसपी में ना एक तरीके से धागे की स्ट्रेंथ होती है कि वो कैसी है। तो जितना बेटर मटेरियल होगा हम लोग उतना ही हम लोग एफिशिएंसी को गेन करेंगे, उतनी हमारी जो कॉस्ट है पर पिक कॉस्ट है वो कम आएगी। इसके बाद है मेंटेनेंस। देखिए मशीनरीज का मेंटेनेंस जो है वो प्रॉपर तरीके से होना चाहिए। इसमें बीम टू बीम मेंटेनेंस होता है। जैसे मान लीजिए अगर जो बीम फॉलिंग होती है उस पर एक मेंटेनेंस होता है, जहाँ पर जो मेजर पार्ट होते हैं उसको हम लोग चेक नहीं करते हैं, लेकिन जो छोटे पार्ट्स होते हैं जो हमें जो इजीली हम लोग उसको देख सकते हैं वहाँ पर वो चेक होते हैं। और उसके अलावा इसमें सिक्स मंथली का है, वन मंथली का है, अलग अलग होता है कि सिक्स मंथली अपन लूम की पूरी ओवरऑलिंग हम चेक करते हैं, उसके जो रोलर्स वगैरह हैं उनको चेक करते हैं। ये सब बहुत ज़रूरी है। अगर हम जितना ज़्यादा उसको मेंटेन करेंगे उतने उसमें स्टॉपेज जो होंगे वो कम होंगे, उतना ही हमें अगर टाइमली उसका पार्ट्स अगर हम चेंज कर लेंगे तो उससे बड़ा नुकसान होने से बचेगा। तो हम छोटे स्टेज पे भी इसकी मेंटेनेंस को अच्छे से कवर कर सकते हैं। फिर एक कॉस्ट फैक्टर में डिपेंड करता है लेबर। लेबर का बहुत बड़ा रोल है। स्किल्ड लेबर जो है वो हमारे एफिशिएंसी में बहुत बड़ा मेजर प्ले करती है। और लेबर को हम कई तरह से इंसेंटिव भी देते हैं इसके अंदर। इंसेंटिव मीन्स हो गया कि हम उसको उसकी loomefficiency पे या उसके अगर बेटर प्रोडक्शन पे, साथ में हम लोग ने ये भी देखा है कि उसने जो फैब्रिक बनाया है उसमें किसी तरह के कोई डैमेज वगैरह तो नहीं है, उसकी कंट्रोलिंग कैसी है, उसकी चेकिंग पॉइंट कैसे है लेबर का। तो ये डिपेंड करता है स्किल्ड लेबर। अगर स्किल्ड लेबर नहीं है, उसको इतना समझ नहीं है कपड़े के बारे में, तो कहीं ना कहीं वो फैब्रिक को भी नुकसान करेगा और एफिशिएंसी को भी नुकसान करेगा।
तो यहाँ पर लेबर का बहुत बड़ा रोल होता है। किसी भी फैक्ट्री की या किसी भी प्रोडक्शन को इम्प्रूव करने के लिए स्किल्ड लेबर जितनी बेटर काम कर सकती है उतनी नॉन स्किल नहीं कर सकती है। और आपस में कोऑर्डिनेशन बहुत ज़रूरी है एक दूसरे से लेबर का, कि मान लीजिए किसी की अगर दो मशीनें बंद हैं तो वो अगर सामने वाला चाहे तो उसको सपोर्ट करता हुआ एक मशीन को वो चालू कर सकता है, उसके पास वाला जो होगा। तो इस तरीके से आपस में कोऑर्डिनेशन से ही ये एक फैक्ट्री की एफिशिएंसी को इंक्रीज होती है। मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस जो है ये बहुत बड़ा प्ले करता है। जैसे मैंने आपको बताया था कि कई तरह के फैक्टर से जब या फैक्ट्री में धागा आता है तो सबसे पहले उसकी वॉर्पिंग स्टेज पे जाता है। तो वॉर्पिंग हो गई, साइजिंग हो गई, ड्राइंग, ड्रॉपिंग, लूमिंग, इन पे हर स्टेज पे हम अगर उसका टाइम को कम करेंगे तभी जाके वो loomefficiency पे हमारा इंक्रीज होगा। तो कहीं ना कहीं जहाँ भी हमें लगता है कि यहाँ पर ब्रेकडाउन हो रहा है या ये टाइम हम सेविंग कर सकते हैं, तो हम कोशिश करेंगे वो टाइम को बचाने की, तो उससे हमारा जो प्रोडक्शन है वो बेटर होगा। क्योंकि ड्राइंग पे आने के लिए ज़रूरी है कि वॉर्पिंग टाइम से हो, और ड्रॉप इन के लिए ज़रूरी है कि ड्राइंग टाइम से हो, तो ये सब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। उतना ही जल्दी वो लूमिंग पे, मतलब बीमिंग जो स्टार्ट होने में है, वो उनका भी एक कोऑर्डिनेशन होता है कि जो भी इनके यहाँ पर गेटिंग का स्टाफ होता है उनका आपस में कोऑर्डिनेशन कैसा है, वो कितनी जल्दी उसको और कितने तरीके से उसको स्मूथली उसको रन कर सकते हैं। ह्यूमिडिफिकेशन में बहुत ज़रूरी है कि जो भी उसका वीविंग शेड है या वीविंग डिपार्टमेंट है, वहाँ पर ह्यूमिडिटी है वो मेंटेन रहनी चाहिए, जिसको हम 27 डिग्री मानते हैं कि ह्यूमिडिटी मेंटेन रहनी चाहिए उतनी। और वो सब डिपेंड करता है कि उसका जो आपस में लिंक है वो सब तरीके से जुड़ा हुआ हो कि कहीं भी लीकेज नहीं होना चाहिए उसके अंदर। और कूलिंग कब रहेगी, जब उसके अंदर पूरी तरह से वो पैक होगा। अगर उसमें कहीं भी लीकेज है एयर के लिए तो वो वापस जो है उसको उतना कूल होने नहीं देगा, कहीं ना कहीं उसके लिए वापस गर्म हवा अंदर आएगी। तो वो सब बहुत ज़रूरी है। उसके अलावा डक्टिंग का बहुत बड़ा रोल होता है कि हम एक एयर को वापस सर्कुलेट करते हैं। जैसे हम लोग कार में क्या करते हैं कि अगर कार अंदर ठंडी हो जाती है तो हम अंदर की हवा को सर्कुलेट करते हैं, उसी तरीके से वहाँ पर भी डक्टिंग का रोल होता है कि वो अंदर की हवा जो कूल एयर है, बाहर की हवा नहीं लेके और अंदर की हवा को सर्कुलेट करते हैं, तो वो हमारी जो है एक तो पावर कॉस्ट या पावर सेविंग भी होती है उसमें, और एक जो हम चाहते हैं टारगेट कि इतना कूल रहना चाहिए वो हम जल्दी अचीव कर लेते हैं इसमें।
एनर्जी इशू भी बहुत बड़ा रोल प्ले करता है वीविंग डिपार्टमेंट में। हमें अगर लग रहा है कि कई तरह से हम लोग सेविंग कर सकते हैं उसमें, हम जो लूम के जो आरपीएम है उसको मेंटेन रख सकते हैं। उसके अलावा एयर कंडीशनिंग जो हमारा प्रोजेक्ट लगा हुआ है वहाँ पर कहीं लीकेज नहीं है, अगर लीकेज होगा तो वो हम उस टेम्परेचर को अचीव ही नहीं कर पाएंगे जो हमें मेंटेन करना है। कंप्रेशर जो होता है एयर का, उसमें कहीं लीकेज नहीं होना चाहिए, अदरवाइज क्या वो कंप्रेशर हमेशा ऑन ही रहेगा। तो ये सब चीज़ें हमारी डिपेंड करती है। और हम जो हमारी जो लाइटिंग है वो हमने कौन सी यूज़ कर रखी है, वो कितना हमारा कंज्यूम कर रही है एनर्जी को। और अभी इस समय तो काफ़ी सोलर का आगे बढ़ावा मिल रहा है गवर्नमेंट की तरफ से भी, कई तरह की सब्सिडीज आ रही है इसमें, उससे भी हमारी कई तरह की सेविंग हम लोग इसमें कर सकते हैं। और इसमें हम जैसे मैंने बताया इसमें थर्मल एनर्जी जो हो गया वो सोलर एनर्जी वो भी काफ़ी यूज़ हो रही है इसमें थर्मल एनर्जी को, तो उसको एक बढ़ावा दे सकते हैं हम एक एनर्जी सेविंग के लिए। ऑटोमेटेड मशीनरी मतलब जैसे जितने भी हाईली आरपीएम की जो मशीनरीज हैं वो कहीं ना कहीं देखिए एफिशिएंसी को तो मेंटेन करती ही है, क्वालिटी को मेंटेन करती हैं, क्योंकि उसमें इतना ज़्यादा ब्रेकेज कंट्रोलिंग का या इतने ज़्यादा लेटेस्ट टेक्नोलॉजी दे रखी होती है कि हम उसको अपने तरीके से इजीली किसी भी चीज़ को हम लोग कवर कर सकते हैं। और साथ में स्किल लेवल मैंने आपको बताया है वो ज़रूरत है, एनर्जी इश्यूज अगर हमारे वो हैं वो अब ये सब इम्पेक्ट करते हैं। तो जितना भी हम स्किल लेबर हो गया, एनर्जी इश्यूज हो गए, मशीनरीज की क्वालिटी हो गई, मेंटेनेंस हो गया, ये सब हमारा हमारा जितना भी ये सब प्रोडक्शन पे डिपेंड करता है। तो आज हमारा जो चैप्टर था वो है लूम प्रोडक्शन और fabric costing, उसके बारे में हमने समझा। लूम प्रोडक्शन में हम लोगों ने देखा था उसको इजीली हम किसी भी तरीके से उसको फैब्रिक का या मशीनरीज वाइज भी हम उसको प्रोडक्शन निकाल सकते हैं कि पर मंथ में कितना प्रोडक्शन उस मशीन ने दिया, तो उसकी जो हमारी एक्चुअल हंड्रेड परसेंट पे एफिशिएंसी के हिसाब से ये प्रोडक्शन आना चाहिए और हमारे पास रिसीव कितना हुआ, तो हम उसकी एक्चुअल एफिशिएंसी पूरे मंथ वाइज वो भी निकाल सकते हैं। या हमारे पास अगर एफिशिएंसी आ चुकी है तो उससे भी हम लोग टैली कर सकते हैं कि उसका फैब्रिक हमारा कितना आना चाहिए था उस एफिशिएंसी के हिसाब से और आया कितना है, तो कहीं कोई डिफरेंस तो नहीं है। तो ये सब चीज़ें हमारी हम लोग टैली कर सकते हैं आपस में। उसके बाद हमने कॉस्टिंग समझ ली, कॉस्टिंग किस तरीके से होती है। आप अपने हिसाब से कॉस्टिंग आपका जो भी फैब्रिक है उसमें आप लोग निकाल सकते हैं। पहले क्वालिटी वेट है, क्वालिटी वेट का जो मेट है हमने ले ही चुके हैं उसमें लेसन में कि क्वालिटी वेट को कैसे निकालते हैं, कितने तरह के यार्न हो हम उसको क्वालिटी वेट निकालेंगे। एक दो एग्जांपल मैं और दूंगा इसमें कि हो सकता है चार तरह या पांच तरह का धागा है अलग अलग तरह का, उसका भी हम एक तो एग्जांपल देंगे कि क्वालिटी वेट को हम लोग कैसे समझेंगे, कैसे निकालेंगे। तो ये चैप्टर आज हम यहीं, ये लेसन हम यहीं ख़त्म करते हैं। नए लेसन के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए thank you.